Hello everyone, welcome to School Diaries. तो आज के वीडियो में हम करेंगे lesson number two my sweet home के back exercises. My sweet home जो कि हमने पूरा रीड कर लिया था और एक सो इसकी रीडिंग वाली वीडियो आप देख सकते हैं अगर आपने ये लेसन को नहीं समझा है। क्वेश्चन आंसर्स है ना, ये भी हमने उस वीडियो में किए थे, आप देख सकते हैं। और अब हम करने वाले हैं इसका ग्रामर स्पॉटलाइट, ठीक है, यहाँ से हमने नहीं किया था। सो देखिए सबसे पहले हमें क्या पढ़ना है, नेमिंग वर्ड्स जो कि है नाउन्स, है ना। इस दुनिया में सब चीज़ों का नाम होता है और वो सारे नाम को ही हम नाउन बोलते हैं, ठीक है। तो ये हमने अपने ग्रामर में किया है, आप वो वीडियो भी देखिए क्योंकि उसमें हमने डिटेल में किया है, है ना। नाउन्स को हमने पढ़ा और उसके proper noun, common noun, countable noun, uncountable noun, ठीक है। तो ये सारे हम कर चुके हैं ग्रामर में। तो अब यहाँ पर करना बहुत ही आसान होगा क्योंकि हमने पूरा कॉन्सेप्ट इसका समझ लिया है, है ना। सो यहाँ पे देखिए रीड द स्टोरी बिलो, ये स्टोरी आपको रीड करनी है और पता लगाना है कि इसमें नाउन कौन कौन से हैं। सारे नाम जो होते हैं ना वही नाउन होते हैं। और देखिए ये जो पिंक कलर में दिया है ये सब क्या है, ये सब है प्रॉपर नाउन, क्योंकि ये सारे नाम स्पेशल हैं। हमने पढ़ा था ना प्रॉपर नाउन और कॉमन नाउन, हाँ जो स्पेशल होता है और वो कैपिटल लेटर से स्टार्ट होता है, है ना। सो वो होते हैं सारे प्रॉपर नाउन। और जो कॉमन चीज़ें होती है, जो कोई स्पेशल नहीं होता, वो होते हैं कॉमन नाउन और उसको हम कैपिटल लेटर से नहीं लिखते हैं। जैसे आप यहाँ पर एग्जाम्पल्स देख सकते हैं। अब आगे देखते हैं, यहाँ पर भी बताया गया है, ठीक है। तो सारे जो स्पेशल नेम्स होते हैं ना वो प्रॉपर नाउन्स होते हैं और जो कॉमन नेम्स होते हैं जो कि स्पेशल नहीं होते, जो हम स्मॉल लेटर से स्टार्ट करके लिखते हैं, जो कॉमन नेम्स होते हैं वो सब हैं कॉमन नाउन्स, ठीक है। तो ये हम कर चुके हैं, इसलिए हम यहाँ पर ज़्यादा नहीं बोलेंगे इसके बारे में। तो यहाँ पर हमें करना क्या है, देखिए सर्कल द कॉमन नाउन, तो कॉमन नाउन जो है हमें सर्कल करना है। सो कॉमन कौन सा हो सकता है, देखिए देखिए टिया लव्स हर स्कूल, तो इसमें कौन सा कॉमन नाउन है, कॉमन नाउन होगा स्कूल, स्कूल है यहाँ पे कॉमन नाउन, और टिया क्या है, प्रॉपर नाउन, ठीक है। सो मैं अंडरलाइन कर रही हूँ जो प्रॉपर नाउन है और सर्कल मार रही हूँ जो कि कॉमन नाउन है, जो कि कॉमन है, कोई भी स्कूल, ठीक है, कोई स्पेशल स्कूल का नाम नहीं है, कोई भी स्कूल। देन देखिए next, she has a new toy, तो इसमें कौन सा है, न्यू टॉय, तो टॉय क्या हो गया, टॉय है कॉमन नाउन, ठीक है, ये कॉमन नेम है, इसमें कोई स्पेशलिटी नहीं है। देन नेक्स्ट देखिए Neeta is a sweet girl, तो इसमें कौन सा हो सकता है, देखिए नीता है प्रॉपर नाउन क्योंकि वो किसी पर्सन का नेम है और कैपिटल लेटर से स्टार्ट हो रहा है, देखिए, और गर्ल हो गया कॉमन नाउन क्योंकि कोई भी गर्ल, कोई स्पेशल नहीं है गर्ल तो। देन नेक्स्ट देखते हैं she gave a rose to the teacher, so इसमें टीचर हो गई आपकी कॉमन नाउन क्योंकि कोई भी टीचर, कोई स्पेशल टीचर का नाम नहीं है, ठीक है, नाम नहीं है टीचर का, कोई भी टीचर।
Then next she likes to play with her dog in the park. तो यहाँ पर भी देखिए दो नाउन है, एक है डॉग क्योंकि वो एनिमल का नेम है और पार्क क्योंकि वो एक जगह का नाम है, एक प्लेस का नेम है। ठीक है, तो ये दोनों हैं यहाँ पर कॉमन नेम्स और यहाँ पर कोई भी प्रॉपर नाउन नहीं है। और हाँ, यहाँ पे रोज भी कॉमन नाउन है जो कि एक नाम है एक फूल का। तो सारे जो नाम होते हैं ना वो सब होते हैं नाउन। ठीक है, तो आपको यहाँ पर इस तरीके से कॉमन नाउन को सर्कल मारना है। आगे देखते हैं, यहाँ पे देखिए आपको क्या करना है। यहाँ पे देखिए दोनों तरफ नाउन दिए गए हैं। सो यहाँ पे देखिए दो कॉलम दिए हैं। ठीक है, तो इस साइड में पूरे जो है कॉमन नाउन है और इस तरफ जो दिए हैं वो सारे प्रॉपर नाउन है, क्योंकि यहाँ पे सब कॉमन चीजें दी हैं और यहाँ पर उन चीजों का नाम दिया है। हमें जो है करेक्ट कॉमन नेम से उसके प्रॉपर नेम तक मिलाना है। तो देखिए यहाँ पे फर्स्ट एग्जाम्पल बॉय, तो बॉय के लिए कौन सा प्रॉपर नाउन होगा? बॉय का नाम जो कि यहाँ पे दिया हुआ है सोनू। ठीक है, तो ये बॉय के लिए हो गया प्रॉपर नेम। देन नेक्स्ट देखिए सिटी, सिटी मतलब कोई शहर, तो यहाँ पर कौन सा है जो शहर है? दिल्ली, है ना। सो सिटी के लिए दिल्ली होगा उसका प्रॉपर नाउन। देन नेक्स्ट देखते हैं कैट। कैट का कोई नाम हो सकता है, है ना। कैट तो कॉमन नाउन है, जब कैट का नाम आता है किटी तो किटी हो जाएगा proper noun. Then next doctor, doctor है कॉमन नाउन, जब डॉक्टर का नाम दिया है तो वो नाम है proper noun, doctor Rani Sood. ठीक है, देन नेक्स्ट टूथपेस्ट, कोई भी टूथपेस्ट कॉमन नाउन है और जब टूथपेस्ट का नाम दिया है यहाँ पर कोलगेट, तो कोलगेट है प्रॉपर नाउन। ठीक है, तो आपको इस तरीके से मैच करना है। अब आगे देखते हैं, आगे देखिए वन एंड मैनी, एक और एक से ज्यादा, एक और अनेक। ठीक है, ये हमने पढ़ा है। तो एक चीजों को हम बोलेंगे सिंगुलर और एक से ज्यादा को हम बोलेंगे प्लूरल। तो हम इसको सिंगुलर को प्लूरल में कैसे बदलते हैं? लास्ट में हम एस लगाते हैं या ई एस लगाते हैं। ठीक है, तो ये भी हमने किया है लास्ट ईयर, आपको याद होगा, है ना। तो कैसे करते हैं सिंगुलर को प्लूरल में? यहाँ पर एक बुक का पिक्चर है ना, तो अ बुक, और जब एक से ज़्यादा बुक्स होती हैं तो क्या करेंगे? बुक्स, है ना, लास्ट में एस लगा देंगे उसको प्लूरल करने के लिए। तो उसी तरीके से आगे देखिए, एक है तो अ चेयर और एक से ज़्यादा है चेयर्स, एस लगा दिया। देन बस, बसेस, एक से ज़्यादा बस। ठीक है, तो कभी-कभी हम एस लगाते हैं और कभी-कभी ई एस लगाते हैं। तो ये ई एस कब लगता है, ये भी हमने पढ़ा था, जब वर्ड्स जो हैं कुछ स्पेशल लेटर्स से ख़त्म होते हैं, जैसे लास्ट में एस आता है, ठीक है, या फिर डबल एस आता है, और एक्स, ओ, एस एच जो कि श की साउंड है, और सी एच। ठीक है, तो जब वर्ड्स जो है इन लेटरों से फिनिश होता है, इन अक्षरों से फिनिश होता है, तब हमें लास्ट में जो है ई एस लगाना पड़ता है, ठीक है। और इसके अलावा बाकी सारे वर्ड्स में हमें जस्ट एस लगा देना है लास्ट में। पर जब इन लेटरों से जब वर्ड्स फिनिश होते हैं तब हमें लास्ट में ई एस लगाना है। इसीलिए यहाँ पर बस के पीछे आपने ई एस लगाया क्योंकि बस एस से ख़त्म हो रहा है, ठीक है। सो एस से फिनिश होने वाले लेटर में हम बस करके दो एस नहीं लिख सकते, हमें ई एस करके लिखना होगा। सो, इसी रूल को ध्यान में रख के आप इन सारे को प्लूरल में लिखिए। देखिए रोम बन जाएगा रूम्स, पिक्चर बन जाएंगी pictures, dress dresses, table tables, school schools, glass glasses, ठीक है। तो ऐसे हमें सिंगुलर को प्लूरल फॉर्म में बदलना है। द नेक्स्ट टॉपिक है मेल और फीमेल। सो ये भी हमें पता है, है ना, ही नेम और she names, यानी ही वर्ड्स और she words, ठीक है, पुल्लिंग स्त्रीलिंग। सो ये सारे वर्ड्स हैं। सो यहाँ पे कुछ मेल वर्ड्स दिए हैं जो आपको फीमेल से मिलाना है। जैसे फादर का क्या होता है, फादर मदर, अपोजिट जेंडर से मैच करना है। ब्रदर भाई, सिस्टर, बुल, बुल का क्या होता है, काउ, बैल और गाय। देन लायन, लायनस, शेर, शेरनी, सन, बेटा, डॉटर, बेटी, ठीक है। तो इस तरीके से आपको जो है जेंडर मैच करने हैं। आगे देखिए यहाँ पे कुछ वर्ड्स दिए हैं और बीच में जो है लेटर्स मिसिंग है और वो सारे वर्ड्स आपको यहाँ पर हेल्प बॉक्स में मिल जाएंगे। सो करेक्ट लेटर चूज करके आपको ये वर्ड्स को, इन वर्ड्स को जो है फिल करना है। तो इस तरीके से लेटर्स फिल करके इन वर्ड्स को कंप्लीट करिए। और उसके बाद देखिए सिनोनिम्स। सिनोनिम्स क्या होता है, सिमिलर मीनिंग वाले वर्ड्स, यानी कि जिसकी एक जैसी मीनिंग होती है, सेम सेम मीनिंग होता है। जैसे अपोजिट वर्ड्स को हम ऑटोनिम्स बोलते हैं, ठीक है। तो अपोजिट वर्ड्स मतलब उल्टे अर्थ वाले शब्द और सिनोनिम्स मतलब सेम मतलब बनने वाले शब्द। जैसे कि एग्जाम्पल देखिए, नाइस, नाइस क्या होता है, अच्छा। तो एक और वर्ड अच्छा के लिए क्या हो सकता है, गुड, है ना। गुड भी अच्छा होता है और नाइस का मतलब भी अच्छा है। आप वेरी नाइस भी बोल सकते हैं और वेरी गुड भी बोल सकते हैं, सेम है। तो जब सेम सेम मीनिंग बनता है ना, तब हम ये वर्ड यूज करते हैं सिनोनिम्स, उसका मतलब सिमिलर मीनिंग। ओके, नेक्स्ट देखते हैं टुगेदर, यानी साथ में, किसी के साथ में, टुगेदर। तो एक और वर्ड यहाँ पर दिया है विथ ईच अदर, उसका मतलब एक दूसरे के साथ। देन हैप्पी, खुश होना। तो खुश के लिए एक और वर्ड क्या हो सकता है, जॉयफुल, ठीक है। जॉय का मतलब भी खुश होता, खुशी होती है, तो जॉयफुल मतलब भी खुश। देन लिटिल, लिटिल मतलब थोड़ा, तो लिटिल से थोड़ा मैच होने वाला शब्द क्या है यहाँ पे, स्मॉल। एक और वर्ड है स्मॉल, स्मॉल मतलब छोटा, लिटिल भी कभी छोटे को बोलते हैं ना, ए लिटिल बॉय मतलब छोटा बॉय और स्मॉल बॉय छोटा बॉय। हमें जो है सेम सेम लगने वाले वर्ड्स को जो है मैच करना है।
देखिए, जैसे लास्ट लेसन में किया था कि कोई पैसेज है जो कि पेज नंबर 119 में है, आपको वो पैसेज रीड करना है और इन क्वेश्चंस के आंसर देने हैं, ठीक है, जो कि रीड करने पर ही आपको पता चलेगा। अब यहाँ पर एक कन्वर्सेशन प्रैक्टिस दी है, इन कन्वर्सेशन को पढ़ना है, यानी कोई वार्तालाप हो रहा है। कैसे? मिनी, मिनी क्या बोल रही है? Good morning mom. So mom बोल रही है good morning Mini. Then Mini ने बोला गुड मॉर्निंग डैड। तो डैड ने बोला, फादर ने बोला गुड मॉर्निंग मिनी। मदर बोल रही है are you ready for school Mini? So Mini ने बोला यस I am. तो ये सब पता है क्यों दिया है? ताकि आप भी अपने घर में ये छोटे-छोटे सेंटेंसेस से प्रैक्टिस कर पाए। आप सुबह सुबह मम्मी पापा से इस तरीके से बात कर सकते हैं इंग्लिश में। सो ये कन्वर्सेशन प्रैक्टिस है, ऐसे सेंटेंसेस को बोलकर उनकी प्रैक्टिस करनी है ताकि आपकी इंग्लिश कन्वर्सेशन और अच्छी हो जाए। और उसके बाद आता है प्रोनाउंसिएशन प्रैक्टिस। मतलब क्या है, देखिए यहाँ पर भी ए है और यहाँ पर भी ए है, पर दोनों ए को हम अलग-अलग तरीके से पढ़ेंगे। कैसे? देखिए यहाँ पर हम पढ़ने वाले हैं ए को कैट, रैट, तो ए साउंड आ रहा है, ठीक है, तो उसी साउंड में हम ये सारे वर्ड्स पढ़ेंगे। Lamp, ankle, parent, apple, air, tap. तो देखा आपने ए ए साउंड आ रही है जब हम ये सारे वर्ड्स को जो है पढ़ रहे हैं। पर यहाँ पे भी देखिए ए की साउंड आ रही है, लेकिन हम इसको एम, पैट ऐसे नहीं बोल सकते। तो यहाँ पर जो है ए की आवाज़ बदल जाती है। कैसे? यहाँ पर आ की आवाज़ आ रही है, जो हमारा हिंदी आ से अनार होता है ना, वो वाला साउंड आपको यहाँ पर देना है। और यहाँ पर ए साउंड आ रहा था, सिंपल ए साउंड है ना, कैट। और यहाँ पर आ साउंड आ रहा है, कैसे? Harm, heart, arm, part, car, palm, glass, laugh. ठीक है, तो देखा आपने आ साउंड दे रहे हैं यहाँ पर हम ए को, और यहाँ पर ए साउंड दे रहे हैं। ठीक है, तो ये फर्क है। तो आपको इस तरीके से प्रोनाउंस करना है वर्ड्स को और उनकी प्रैक्टिस करनी है। अब यहाँ पे देखिए कुछ सेंटेंसेस दिए हैं, ठीक है, तो आपको क्या करना है, इन सेंटेंसेस को जो है अरेंज करना है कि सबसे पहले क्या हुआ, फिर क्या हुआ, उनके करेक्ट ऑर्डर में आपको उन्हें नंबरिंग देनी है। सो देखिए सबसे पहले इन्होंने दिया है इट इज़ प्ले टाइम, तो ये हुआ सबसे पहले कि ये एक प्ले टाइम है। देन फिर क्या हो सकता है, उसके बाद आपको कैसे पता चलेगा कि नेक्स्ट हम कैसे लिखेंगे, तो कुछ नाम से शुरू होना चाहिए। किसी के बारे में कुछ बता रहे हैं तो सबसे फिर सेकंड हम नेम से ही स्टार्ट करेंगे, है ना, क्योंकि टिया, फिर क्योंकि उसके बाद देखिए दे लिखा है, शी लिखा है, तो दे शी सब तो बाद में आता है, पहले नाम आता है किसके बारे में बात हो रही है। तो ये हो गया हमारा सेकेंड सेंटेंस कि, कि Tia wants to play with the toy train.
टिया जो है टॉय ट्रेन से खेलना चाहती है क्योंकि ये एक प्ले टाइम हो रहा है। देन थर्ड क्या हो सकता है, देखिए फिर टिया के बारे में आया ना, तो शी मतलब टिया के बारे में ही कुछ बोल रहे होंगे। सो, सो थर्ड आएगा ये, she gives a bat and ball to Tarun and Mini. उसने जो है एक बैट और बॉल तरुण और मिनी को दिया क्योंकि उनका खेलने का टाइम चल रहा है, है ना। सो, उसके बाद क्या आ सकता है, दे से थैंक यू टिया। तो यही होगा ना, जब उसने बैट एंड बॉल दिया तो उसके बाद वो थैंक यू बोलेंगे, थैंक यू ही बोलेंगे। तो नंबर फोर पे आप लिखोगे दे से थैंक यू टिया, और देन लास्ट में आप लिखोगे then they all play for some time, और फिर क्या हुआ, वो सब थोड़ी देर के लिए खेलने लगे। तो इस तरीके से आपको सेंटेंसेस को अरेंज करना है। देन आगे भी देखिए बहुत ही ईजी है, अल्फाबेटिकल ऑर्डर में जो है इन नेम्स को हमें अरेंज करना है। ये भी हमने किया है हमारा चैप्टर वन ग्रामर का, वो वीडियो आप देखिए, उसमें हम अल्फाबेटिकल ऑर्डर हमने पढ़ा था। सो, सबसे पहले कौन सा आएगा? सो, हमें क्या करना है, जब ऐसे चार वर्ड्स दिए जाते हैं ना, तो हमें हर वर्ड के फर्स्ट लेटर को देखना है। फादर, डॉल, ब्रदर, हैट। तो फर्स्ट लेटर में हम देखेंगे सबसे पहले कौन सा लेटर आता है इंग्लिश के ए बी सी डी में। सो, देखिए यहाँ पे कौन कौन से लेटर्स हैं, एफ है, डी है, बी है और एच है। तो बताइए इनमें से सबसे पहले कौन सा लेटर आता है? सबसे पहले ए बी, बी आता है, है ना। सो बी से क्या वर्ड दिया है यहाँ पे? ब्रदर, ठीक। तो सबसे पहले आप ब्रदर लिखेंगे, वो होगा आपका फर्स्ट लेटर। देन उसके बाद क्या आता है, बी के बाद सी डी आता है, है ना। सो डी फॉर डॉल, ये आएगा आपके सेकेंड नंबर पे। देन उसके बाद आता है एफ आता है, है ना। सो एफ से फादर आएगा थर्ड नंबर पे, और लास्ट में आएगा हैट, क्योंकि एच थोड़े पीछे आता है, है ना। तो इस तरीके से आपको जो है अल्फाबेटिकल ऑर्डर में इन वर्ड्स को अरेंज करना है। अब देखते हैं लास्ट एक्टिविटी क्या दी है। देखिए यहाँ पे, तो यहाँ पे देखिए कुछ सेंटेंसेस दिए हैं, आपको इन सेंटेंसेस को रीड करना है और पता लगाना है कि, कि अगर आपको अपना घर एक हैप्पी होम बनाना है तो ये चीज़ें आपको करनी है कि नहीं। मतलब एक अच्छी फैमिली और एक अच्छा घर होने के लिए हमें कौन-कौन सी चीज़ें हैं जो फॉलो करनी है। सो देखते हैं फर्स्ट नंबर वन पे, we say good morning to everyone in the family in the morning. So हम जो है सबसे गुड मॉर्निंग बोलते हैं मॉर्निंग में, तो ये सही है, है ना, ऐसा करना चाहिए। एक हैप्पी होम बनाने के लिए हमें ऐसी चीज़ें करनी चाहिए, तो यहाँ पर टिक मारेंगे। Then we say good night to everyone in the family before going to bed. हम सबसे बेड में जाने से पहले गुड नाइट बोलते हैं, ये भी सही है, तो यहाँ पे टिक मारेंगे। Then next we help our parents, हम अपने पेरेंट्स को हेल्प करते हैं। सो, ये भी करना चाहिए, हमें अपने पेरेंट्स को हेल्प करनी चाहिए, तो यहाँ पर भी टिक मार देंगे। Then we love our parents and other members of the family, हम अपने पेरेंट्स को भी प्यार करते हैं और बाकी मेंबर्स को भी प्यार करते हैं, तो ये भी सही है। एक अच्छी फैमिली, एक हैप्पी होम ऐसे ही बनता है।
Then next we obey our parents हम जो है अपने पेरेंट्स का कहना मानते हैं। ओबे करना मतलब उनको, उनका कहना मानना। तो ये भी हम करते हैं, ठीक है? तो ये भी हमें टिक मारना है। We fight with our brothers and sisters over small things हम छोटी छोटी बातों के लिए अपने भाई बहन से झगड़ते हैं, लड़ते हैं। ये रॉन्ग है, ठीक है? तो ऐसे हमें नहीं करना, फिर हम एक हैप्पी होम नहीं बना पाएंगे। हमारा होम फिर हैप्पी नहीं होगा, है ना? उसमें लड़ाइयाँ आने लगेगी तो। Then we keep our home dirty हमें अपना घर डर्टी रखना है, ये भी गलत है है ना? हमें अपना घर कैसा रखना है? क्लीन एंड टाइडी हमारा घर हमेशा साफ और सुंदर होना चाहिए। तो इस तरीके से आपको यहाँ पर टिक मारना है और जो गलत है उस पर क्रॉस मारना है। और इसी के साथ हमारे इस लेसन के बैक एक्सरसाइजेस भी कंप्लीट हो गए हैं, ठीक है? तो इस तरीके से आप कंप्लीट करिएगा इनको। और अब मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।